Class 12th trimasik pariksha 2023-24 के लिए भौतिक शास्त्र यानी कि physics के इंपोर्टेंट क्वेश्चन लेकर के आ चुके हैं बारहवीं के विद्यार्थियों के लिए। यहाँ पे देखेंगे जो आपका सिलेबस है त्रैमासिक परीक्षा का, यही चैप्टर आपके पूछे जाएंगे। ये आपका सिलेबस दिया गया है यहाँ पर physics का। इसी प्रकार से हम सभी सब्जेक्ट के यहाँ पर कंप्लीट कर चुके हैं। तो सिलेबस के अकॉर्डिंग मैं अभी आपको दो अंकीय, तीन अंकीय और चार अंकीय क्वेश्चन बताऊंगा इन चैप्टर के, तो आपको वही वही कंप्लीट करने हैं, है ना। आपका दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात ये सभी अध्याय पूछे जाने हैं। बाकी का आपका प्रोजेक्ट वर्क रहेगा तो वो आपको अभी नहीं करना है, है ना। तो आपको ये पहला नंबर का अध्याय है जो आपका इकाई एक से है, दो नंबर का अध्याय पूछे जाना है, विद्युत धारा, विद्युत धारिता तथा विभव। तो इससे जो दो अंकीय क्वेश्चन बनेंगे वो देख लेते हैं। यहाँ पे पहला जो क्वेश्चन इससे चैप्टर से है, यहाँ पे दो अंकीय क्वेश्चन है, समविभव पृष्ठ किसे कहते हैं। Very very most important question है, इसे जरूर से तैयार कर लीजिएगा, समविभव पृष्ठ क्या है। अगला क्वेश्चन है, पृथ्वी के विभव को शून्य क्यों माना जाता है। इसी चैप्टर का क्वेश्चन है फर्स्ट नंबर के, किसी चालक की विद्युत धारिता से आप क्या समझते हैं। इसके बाद देखेंगे तीन अंक के क्वेश्चन जो इस चैप्टर से बनेंगे, विद्युत धारिता वाले चैप्टर से आपके तीन अंक के जो क्वेश्चन बनेंगे, किसी विद्युत क्षेत्र में एक परावैद्युत रख देने पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता क्यों घट जाती है। समविभव पृष्ठ की चार चार विशेषताएं लिखिए। आप चार सीख लेंगे क्योंकि तीन अंक में पूछा जाएगा, आपको चार जरूर से याद होनी चाहिए। अगला क्वेश्चन है आपका, समांतर क्रम या श्रेणी क्रम में जुड़े संधारित्रों की तुल्य धारिता के लिए व्यंजक प्राप्त कीजिए। तो ये व्यंजक निगमित करना आपको इसका सीख लेना है। यहाँ नीचे रहेगा आपका अध्याय नंबर तीन यानी कि विद्युत धारा, है ना। इकाई दो से विद्युत धारा से यहाँ पे आपके दो अंक के जो क्वेश्चन बनेंगे देख लेते हैं। ओम का नियम लिखिए, मोस्ट इंपोर्टेंट पूछा ही जाता है ओम का नियम, है ना। तो ओम का नियम आपको अच्छी तरीके से याद कर लेना है। यहाँ पे देखेंगे अगला क्वेश्चन, यदि एन सेल जिसके लिए विद्युत वाहक बल ई तथा आंतरिक प्रतिरोध आर है, स्मॉल are, समांतर क्रम में जोड़े जाएं तो ई एम एफ और आंतरिक प्रतिरोध लिखिए। आपको ई एम एफ ज्ञात करना है इसका और प्रतिरोध आपको यहाँ पे लिखना है ज्ञात करके, है ना। तो ये रहेगा आपका क्वेश्चन सेकंड नंबर का इस चैप्टर से दो अंकीय। व्हीटस्टोन स्टोन सेतु का सिद्धांत क्या है, इस सिद्धांत को समझाइए। पाँच अंक में भी ये पूछा जा सकता है ना, तो आप इसे जरूर से याद रखेंगे। ये क्वेश्चन मोस्ट इंपोर्टेंट है। किरचॉफ के नियम लिखिए, है ना। तीन अंकीय क्वेश्चन जो इस चैप्टर से बनेंगे, किरचॉफ के नियम लिखिए तथा इनकी व्याख्या कीजिए। व्हीटस्टोन सेतु का विद्युत आरेख खींचिए, इसका सिद्धांत समझाइए, है ना। इसके आपको संतुलन के लिए आवश्यक प्रतिबंध P बटे Q बराबर R बटे S निगमित करना है, है ना। इसका व्यंजक निगमित करना है व्हीटस्टोन सेतु का विद्युत आरेख खींच करके। इससे जो क्वेश्चन बनेगा अगला, अनुम-, अनुगमन वेग तथा धारा घनत्व में अंतर पूछा ही जाएगा, अनुगमन वेग। अगला रहेगा आपका प्रतिरोध और प्रतिरोधकता में अंतर लिखिए। किसी चालक का प्रतिरोध किन कारकों पर निर्भर करता है लिखिए। तो आपको जो जो कारक होते हैं उनके बारे में लिखना है। हेडिंग डाल के यदि आप लिखेंगे तो आपको पूरे अंक मिलेंगे, है ना। अगला क्वेश्चन है आपका, सेल के विद्युत वाहक बल और विभवांतर में अंतर स्पष्ट कीजिए। विद्युत वाहक बल और विभवांतर में अंतर कीजिएगा। 10 वोल्ट विद्युत वाहक बल वाली बैटरी जिसका आंतरिक प्रतिरोध 3 ओम है किसी प्रतिरोधक से संयोजित है। यदि परिपथ में धारा का मान 0.5 एम्पियर हो तो प्रतिरोधक का प्रतिरोध क्या होगा? प्रतिरोध आपको ज्ञात करना है, तो प्रतिरोध ज्ञात करना जरूर से सीख लीजिएगा। और पिछले वीडियो में हम आपके हिंदी, इंग्लिश और बायोलॉजी के इंपॉर्टेंट सभी क्वेश्चन प्रोवाइड करा चुके हैं, तो जाकर के देखिए। प्लेलिस्ट में आपको सभी चैप्टर के यहाँ पे अध्यायों के और चैप्टर के आपको इसी प्रकार से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मिल जाएंगे। अध्याय नंबर 4 है जो आपका गतिमान आवेश एवं चुंबकत्व, इकाई 3 से देख रहे हैं हम, है ना, चुंबकत्व एवं द्रव्य, है ना। तो इससे देखेंगे 4 अध्याय से 2 अंकीय क्वेश्चन जो आपके बन रहे हैं इंपॉर्टेंट। एम्पियर का परिपथीय नियम लिखिए और चुंबकीय क्षेत्र रेखाओं के कोई 2 गुण लिखिए। चुंबकीय क्षेत्र रेखाओं के गुण जरूर से सीख लीजिएगा, यहाँ पे 2 अंक में ये क्वेश्चन आएगा ही आएगा। अगला क्वेश्चन है, लॉरेंज बल के आधार पर चुंबकीय बल बी के मात्रक को परिभाषित कीजिए, है ना। तो यहाँ पर चुंबकीय क्षेत्र के मात्रक को आपको परिभाषित करना है लॉरेंज बल के आधार पर। अमीटर और वोल्टमीटर में कोई 2 अंतर लिखिए, तो कर ही लेना है अमीटर और वोल्टमीटर में। बायोसेवर्ट का नियम लिखिए, मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन, बायोसेवर्ट का नियम। एम्पियर का परिपथीय नियम लिखिए तथा इसे बायोसेवर्ट नियम से व्युत्पन्न कीजिए। बायोसेवर्ट के नियम से आपको इसे सिद्ध करके बताना है एम्पियर के परिपथीय नियम को। शंट क्या है, मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है शंट। शंट क्या है, इससे होने वाले लाभ तथा हानियों के बारे में बताइए। अध्याय नंबर जो 5 है आपका, इससे जो 2 अंकीय क्वेश्चन बनेंगे यहाँ पे देख लेते हैं। पहला क्वेश्चन है इससे अध्याय से, एक समान चुंबकीय क्षेत्र में कार्य करने वाली युग्म के आघूर्ण का व्यंजक ज्ञात कीजिए। अनुचुंबकीय, प्रतिचुंबकीय तथा लोह चुंबकीय पदार्थों के 2 उदाहरण दीजिए। Very very most important question है सभी, इन सभी के आंसर अगली वीडियो में जल्दी ही आएंगे। तो आपको सभी सब्जेक्ट किसी प्रकार से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर चाहिए तो चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब करें। चुंबकत्व और अंतर चुंबकत्व के अंतर्गत कूलोम के व्युत्क्रम वर्ग का नियम लिखिए तथा इसकी सहायता से एकांक ध्रुव को परिभाषित कीजिए। ये आपका 3 अंक के क्वेश्चन रहेगा। इससे इकाई, इकाई 4 देख लेते हैं, इससे 2 अध्याय आपके हैं, है ना, विद्युत चुंबकीय प्रेरण और प्रत्यावर्ती धारा। तो ये इसके 2 अंकीय जो क्वेश्चन बनेंगे छठे अध्याय से 2 अंकीय क्वेश्चन के देख लेते हैं। विद्युत चुंबकीय प्रेरण किसे कहते हैं, तो देखेंगे विद्युत चुंबकीय प्रेरण को आप अच्छी तरीके से सीख लेंगे। फैराडे के विद्युत चुंबकीय प्रेरण संबंधी नियम लिखिए, लेंज का नियम लिखिए, लेंज का नियम पूछा ही जाता है। स्वप्रेरण और अन्य अन्योन्य प्रेरण में अंतर लिखिए।
इन्हें अच्छी तरीके से कंप्लीट कर लेंगे, आपके बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं। जनित्र का नामांकित चित्र बनाना है, प्रत्यावर्ती धारा जनित्र का नामांकित चित्र बनाइए। जनित्र का जनरेटर का चित्र आपको सीख लेना है नामांकन करके। फ्लेमिंग के दाएँ हाथ का नियम लिखिए, very very most important question है। फ्लेमिंग के दाएँ हाथ का नियम स्वप्रेरण किसे कहते हैं? एक हेनरी मात्रक को परिभाषित कीजिए। अन्योन्य प्रेरण किसे कहते हैं समझाइए। तो अन्य सब्जेक्ट के प्लेलिस्ट में सभी सब्जेक्ट के आपको इसी प्रकार से क्वेश्चंस दिए गए हैं जो कि आपके इंपॉर्टेंट हैं, जाकर के जल्दी से देख लीजिएगा। स्वप्रेरकत्व किसे कहते हैं, जो पाँच अंक के क्वेश्चन बनेंगे आपके इस चैप्टर से। स्वप्रेरकत्व क्या है, एक लंबी परिनालिका के स्वप्रेरकत्व का व्यंजक निर्मित कीजिए, इसे कर लीजिएगा। पाँच अंक के क्वेश्चन बता रहा हूँ मैं इस चैप्टर के आपको। डायनामो क्या है, एक समतल वृत्ताकार कुंडली के स्वप्रेरकत्व के लिए व्यंजक निर्मित कीजिए। इसका मान किन कारकों पर निर्भर करता है, कोई तीन कारक लिखेंगे और आप इसका व्यंजक निर्मित कर देंगे तो आपको पाँच में से पाँच अंक ही मिलेंगे। यहाँ पे देख सकते हैं डायनोमो, डायनेमो क्या है, प्रत्यावर्ती धारा, डायनेमो का सिद्धांत एवं संरचना का वर्णन रेखा चित्र सहित कीजिए। आप इसका डायग्राम बना करके डायनेमो को समझाएंगे और इसका वर्णन करेंगे तो आपको पूरे पाँच में से पाँच अंक मिलेंगे। इसे जरूर से कंप्लीट कर लीजिएगा। अध्याय सात है जो आपका प्रत्यावर्ती धारा, इससे जो दो अंकीय क्वेश्चन बनेंगे, प्रत्यावर्ती और दृष्ट धारा में अंतर लिखिए। प्रत्यावर्ती और दृष्ट धारा में अंतर पूछा ही जाता है और कई बार पूछा गया है, पिछली बार भी आया था, इसे जरूर से कंप्लीट करेंगे। प्रत्यावर्ती धारा से विद्युत अपघटन क्यों नहीं होता है, गुण गुणता गुणांक क्यू क्या है, इसके लिए सूत्र लिखिए, है ना। जो इस चैप्टर की यानी कि प्रत्यावर्ती धारा चैप्टर से आपके चैप्टर नंबर सात से पाँच अंक के क्वेश्चन बनेंगे, वो देख लेते हैं यहाँ पे। तो ट्रांसफार्मर की व्याख्या कीजिए, ज़रूर ही ये क्वेश्चन आपको अच्छी तरीके से याद कर लेना है, है ना। ये जो आपका क्वेश्चन है इसे आप ज़रूर से कंप्लीट कर लीजिएगा, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आपको निम्न बिंदुओं के आधार पर यहाँ पर ट्रांसफार्मर की व्याख्या करनी होती है। नामांकित चित्र बनाएंगे, सिद्धांत सीख लेंगे, ट्रांसफार्मर का सिद्धांत सीख लीजिएगा। परिणमन सूत्र का ऊर्जा के क्षय के कारण तथा इसे कम करने के उपाय। बस आपके पाँच अंक कंप्लीट हैं। ये क्वेश्चन अगर कंप्लीट है तो पाँच अंक आपके कंप्लीट हो जाते हैं। अगला क्वेश्चन जो पाँच अंक की रहेगा, एसी परिपथ में संधारित्रों के प्रतिघात से क्या तात्पर्य है, इसका व्यंजक प्राप्त कीजिए। एसी परिपथ में प्रेरक के प्रतिघात से क्या तात्पर्य है, इसका व्यंजक निर्मित कीजिए। तो यहाँ पे ये रहेंगे आपके इसके पाँच अंक के क्वेश्चन। अगला जो क्वेश्चन है आपका इसी चैप्टर का है, एसी परिपथ के लिए प्राप्त कीजिए। यहाँ पे आपको समीकरण दिया गया है, इसके अकॉर्डिंग आपको इसी परिपथ के लिए व्यंजक निर्मित करना है इसका। तो यहाँ तक थे आपके सभी अध्यायों के, यानी कि जो जो अध्याय आपके त्रैमासिक परीक्षा में आने हैं सभी के मैंने अध्यायों के आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बता दिए हैं, दो, एक दो तीन चार पाँच अंकीय, है ना। तो आपको सभी कंप्लीट कर लेना है। जो आपके ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस रह गए हैं वो मैं आपको अगले वीडियो में प्रोवाइड करा दूंगा और आपको इनके आंसर भी मिलेंगे। तो चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए। Thanks for watching, मिलते हैं अगले वीडियो में। Telegram ग्रुप जरूर ज्वाइन कीजिए, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दी गई है, सभी सब्जेक्ट्स के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन अपलोडेड हैं, जा करके देखिए।